नमस्कार दोस्तों, learn with NH YouTube channel पर आपका स्वागत है। इस वीडियो के अंदर हम Class 11th में राजस्थान बोर्ड के अंदर राजस्थान अध्ययन की जो बुक चलती थी उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से देखेंगे। जो भी विद्यार्थी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और वीडियो को लाइक कर ले, ताकि जो भी यूजफुल वीडियोज है दोस्तों वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। यहाँ पर जो भी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे वो काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं या फिर नेक्स्ट एग्जाम में पूछे जाएंगे। पहला सवाल है, गरासिया जनजाति का प्रमुख नृत्य कौन सा है? तो दोस्तों गरासिया जनजाति का प्रमुख नृत्य वालर नृत्य है। So option B is the right answer. Walar नृत्य महिलाओं और पुरुष दोनों के द्वारा किया जाता है और यहाँ पर वाद्य यंत्र यूज में नहीं लिया जाता है। ठीक है, गरासिया जनजाति के अन्य प्रमुख नृत्य है जैसे कि लूण नृत्य, कूद नृत्य, मांदल नृत्य, मोरिया नृत्य या फिर ज्वारा नृत्य, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगला सवाल है दोस्तों, किस क्षेत्र की रम्मतें अधिक प्रसिद्ध है? तो दोस्तों रम्मतें बीकानेर की प्रसिद्ध है। So option C is the right answer. अगला सवाल, तलवार की धार पर नाचना, कांच के टुकड़ों पर नाचना, जमीन से मुंह द्वारा रुमाल उठाना किस नृत्य की विशेषता है? तो दोस्तों ये भवाई नृत्य की विशेषता है। So option C is the right answer. Bhavai नृत्य के कुछ प्रसिद्ध कलाकार हैं जैसे कि तारा शर्मा, रूप सिंह और सांगीलाल। ठीक है, इसको कैसे याद रखोगे दोस्तों आप? थारा रूप सांगीलाल। कैसे? थारा रूप सांगीलाल। ठीक है, अगला सवाल है दोस्तों, जानकीलाल भांड किस कला के प्रसिद्ध कलाकार हैं? तो दोस्तों जानकीलाल भांड जो है स्वांग कला के प्रसिद्ध कलाकार हैं। So option A is the right answer. स्वांग जो है भीलवाड़ा क्षेत्र में लोकप्रिय है, यह भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगला सवाल, भेरूजी के भोपे प्रमुख रूप से किस वाद्य यंत्र को बजाते हैं? भेरूजी के भोपों के द्वारा मसक वाद्य यंत्र यूज में लिया जाता है। So option A is the right answer. Important question है, ध्यान रखना है। ठीक है, अगला सवाल है, फड़ बाजते समय किस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? फड़ बाजते समय रावण हत्ता वाद्य यंत्र को यूज में लिया जाता है। So option A is the right answer. जब पाबूजी की फड़ बाची जाती है तब रावण हत्ता वाद्य यंत्र यूज में लिया जाता है, पर जब देवनारायण जी की फड़ बाची जाती है वहां पर जंतर वाद्य यंत्र यूज में लिया जाता है, यह भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, और पाबूजी के जो फवाड़े होते हैं वो माठ वाद्य यंत्र के साथ गाए जाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, ये तीनों अलग अलग चीजें हैं। अगला सवाल, थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है? तो दोस्तों थेवा कला प्रतापगढ़ की प्रसिद्ध है। So option A is the right answer. अगला सवाल, राज्य में रत्न उद्योग के लिए प्रसिद्ध केंद्र है? तो दोस्तों राज्य में रत्न उद्योग के लिए जयपुर प्रसिद्ध है। So option A is the right answer. अगला सवाल, रम्मत क्या है? तो दोस्तों रम्मत एक लोकनाट्य है। So option A is the right answer. अगला सवाल, ब्लू पोएट्री कला कहाँ की प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ब्लू पोएट्री कला जो है ये जयपुर की प्रसिद्ध है। So option B is the right answer. Blue poetry कला मानसिंह के द्वारा लाई गई थी, बट राम सिंह द्वितीय के समय ये फेमस हुई है। ठीक है, राम सिंह द्वितीय के समय ये लोकप्रिय हुई, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, इसके अलावा ब्लू पोएट्री के जो प्रसिद्ध कलाकार है वो है कृपाल सिंह शेखावत। कौन है? कृपाल सिंह शेखावत, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे दोस्तों, निम्न में प्राकृतिक संसाधन है। यहाँ पर प्राकृतिक संसाधन कौन कौन से हैं? प्राकृतिक वनस्पति, मृदा, जल। तो दोस्तों यहाँ पर उपयुक्त सभी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल है, राज्य में वनों के अंतर्गत कितना प्रतिशत है? तो राज्य में वनों के अंतर्गत प्रतिशत क्षेत्र 9.54% है। So option A is the right answer. अगला सवाल, जलोढ़ मृदा किसके द्वारा जमा की जाती है? वायु द्वारा, नदियों द्वारा, जीवों द्वारा या फिर लावा द्वारा? तो दोस्तों जलोढ़ मृदा नदियों के द्वारा जमा की जाती है। So option B is the right answer. अगला सवाल है, राजस्थान की वर्ष भर बहने वाली नदी है। तो दोस्तों वर्ष भर बहने वाली नदी चंबल नदी है। So option C is the right answer. इसे बारहमासी भी कहा जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। क्या कहा जाता है दोस्तों? बारहमासी कहा जाता है। कामधेनु भी इसे ही कहा जाता है। अगला सवाल, बालसमंद झील कहाँ स्थित है? तो दोस्तों बालसमंद झील इंपॉर्टेंट है, ये जोधपुर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, शुष्क कृषि हेतु उपयुक्त क्षेत्र है। तो दोस्तों शुष्क कृषि कहां पर की जाती है? पश्चिमी राजस्थान में की जाती है। So option D is the right answer. अगला सवाल है, जल संरक्षण की परंपरागत विधि है खड़ीन, टांका, नाड़ी या फिर उपयुक्त सभी। तो दोस्तों जल संरक्षण की परंपरागत विधियां ये तीनों हैं, खड़ीन, टांका, नाड़ी, उपयुक्त सभी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल है, राजस्थान का राज्य पक्षी है। तो दोस्तों राजस्थान का राज्य पक्षी गोडावन है। So option C is the right answer. घना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? भरतपुर में स्थित है। Option B is the right answer. अगला सवाल, जीवाश्म उद्यान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों जीवाश्म उद्यान जैसलमेर में स्थित है। So option B is the right answer. अगला सवाल, राजस्थान में टंगस्टन कहाँ पाया जाता है? तो दोस्तों राजस्थान में टंगस्टन डेगाना नागौर में पाया जाता है। So option C is the right answer. Next question हम देखेंगे दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा, राजस्थान में परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थित है? तो दोस्तों परमाणु ऊर्जा केंद्र रावतभाटा में स्थित है। So option B is the right answer. और एक कनाडा के सहयोग से चलाया जा रहा है, यह भी आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल, राजस्थान का प्राकृतिक गैस पर आधारित विद्युत गृह कहाँ है? बरसिंहपुर, प्लाना, अंता या फिर फलोदी। इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट करेंगे, ठीक है दोस्तों। इस क्वेश्चन का आंसर आप क्या करेंगे? कमेंट करके बताएंगे। अगला सवाल, इनमें से कौन सा तापीय विद्युत केंद्र नहीं है? तो तापीय विद्युत केंद्र रावतभाटा नहीं है। Option B is the right answer. अगला सवाल, पवन ऊर्जा के विकास की उपयुक्त दशाएं राजस्थान के किस क्षेत्र में सर्वाधिक है? तो दोस्तों ये पश्चिमी राजस्थान में सर्वाधिक है। So option A is the right answer. अगला सवाल, बाड़मेर जिले के किस क्षेत्र से कच्चा खनिज तेल निकाला जाता है? तो कच्चा खनिज तेल बाड़मेर से कहां से निकाला जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बयातू से निकाला जाता है, ठीक है। Option A is the right answer. अगला सवाल, राज्य में गैर परंपरागत किस ऊर्जा स्रोत के विकास की सर्वाधिक संभावना है? तो दोस्तों सौर ऊर्जा की सर्वाधिक संभावना है। So option B is the right answer. Next question हम देखेंगे दोस्तों, पर्यटन स्थल जयपुर क्षेत्र में आता है। जयपुर क्षेत्र में कौन आता है? ढूंढाड़ क्षेत्र आता है। So option D is the right answer. अगला सवाल, रणथंभौर नेशनल पार्क जिले में है, किस जिले में स्थित है? तो ये सवाई माधोपुर में स्थित है। So option B is the right answer. अगला सवाल, सूर्य नगरी के नाम से विख्यात है। तो दोस्तों सूर्य नगरी के नाम से जोधपुर विख्यात है। So option C is the right answer. अगला सवाल, झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों झीलों की नगरी के नाम से उदयपुर को जाना जाता है। So option C is the right answer. अगला सवाल, पर्यटन को उद्योग का दर्जा मिला। तो पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब मिला? तो दोस्तों ये 1989 में मिला। कब मिला? 1989 में। और ये मोहम्मद यूसुफ समिति की सिफारिश पर मिला था। So option A is the right answer. अगला सवाल हम देखेंगे दोस्तों, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत कब हुई? तो दोस्तों राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत 28 मई को हुई थी। So option B is the right answer. कहां से की गई? नसीराबाद से की गई। और नसीराबाद में जो सैनिक था वो कौन था? बख्तावर सिंह। या जो विद्रोही था वो कौन था? बख्तावर सिंह। ये भी आपको ध्यान रखना है, नसीराबाद से, ठीक है। अगला सवाल है आपका, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह की शुरुआत कहां से हुई? तो ये नसीराबाद से हुई। अगला सवाल, ठाकुर कुशाल सिंह ने कहां के क्रांतिकारियों के विद्रोह का नेतृत्व किया? तो कुशाल सिंह के द्वारा आवा के क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया गया। So option D is the right answer. Thakur Kushal Singh के द्वारा तीन प्रमुख युद्ध लड़े गए, बिथोड़ा का युद्ध, चेलावास का युद्ध जिसे काले या गोरों का युद्ध कहा जाता है, और तीसरा आवा का युद्ध। पहला युद्ध 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को हुआ, चेलावास का युद्ध 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को हुआ, और ये आपका 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को हुआ, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल, लाला जयदयाल और मेहराब खान ने कहाँ के विद्रोह का नेतृत्व किया? तो दोस्तों इन्होंने कोटा के विद्रोह का नेतृत्व किया था। Option A is the right answer. और कोटा में क्रांति कब हुई थी? तो 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को कोटा में क्रांति हुई थी। अगला सवाल, विजय सिंह पथिक ने किस कृषक आंदोलन का नेतृत्व किया? विजय सिंह पथिक के द्वारा बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व किया गया। So option A is the right answer. और ये बिजोलिया किसान आंदोलन में कब शामिल हुए? 1917 में, ठीक है। अगला सवाल, संप सभा की स्थापना किसने की? तो दोस्तों संप सभा की स्थापना गोविंद गिरी के द्वारा की गई थी। So option C is the right answer. इसके अलावा ये कब की गई? अठारह सौ तिरासी में की गई और इसका प्रथम अधिवेशन 1903 में हुआ और दूसरा अधिवेशन इसका 1913 में हुआ। कहां पर? मानगढ़ पहाड़ी में, और वहां पर मानगढ़ हत्याकांड हुआ था, यह भी आपको ध्यान रखना है। कब हुआ था? 1913 में। अगला सवाल, भगत आंदोलन किस क्षेत्र में हुआ? तो दोस्तों भगत आंदोलन डूंगरपुर बांसवाड़ा में हुआ है। So option A is the right answer. अगला सवाल, मेवाड़ प्रजामंडल से संबंध नेता है। तो मेवाड़ प्रजामंडल से कौन संबंधित है? तो यहां पर दोस्तों माणिक्यलाल वर्मा संबंधित है। So option D is the right answer. अगला सवाल है, भोगीलाल पांड्या किस रियासत के प्रजामंडल से संबंध रहे? तो भोगीलाल पांड्या का संबंध डूंगरपुर प्रजामंडल से है। So option B is the right answer. इन्हें वागड़ का गांधी भी कहा जाता है। अगला सवाल, शहीद सागरमल गोपा का संबंध किस रियासत से रहा? सागरमल गोपा का संबंध जैसलमेर रियासत से रहा है। So option B is the right answer.
1941 में इन्होंने इनको जेल हुई थी और 1946 में इनकी डेथ हो गई थी, ये आपको ध्यान रखना है। छः साल तक ये जेल में रहे थे, इंपॉर्टेंट बात है, ये एक बार एग्जाम में पूछी गई है, ठीक है। इनके द्वारा रघुनाथ बाबा का मुकदमा, जैसलमेर का गुंडा राज और आज़ादी के दीवाने बुक लिखी गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, किलो का सिरमौर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों किलो का सिरमौर चित्तौड़गढ़ दुर्ग को कहा जाता है। Option D is the right answer. Chittorgarh दुर्ग बेड़च और गंभीरी नदियों के संगम पर मेसा के पठार पर बना हुआ है, ठीक है। अगला सवाल, अब्बुल फजल ने किस दुर्ग को बख्तरबंद कहा है? तो दोस्तों ये रणथंभौर दुर्ग को कहा है। So option C is the right answer. Ranthambore दुर्ग के अंदर जोगी महल, सुपारी महल भी स्थित है, ठीक है। जल दुर्ग का उदाहरण है, तो दोस्तों जल दुर्ग का उदाहरण गागरोन दुर्ग हो जाएगा या फिर आपका भैंसोरगढ़ दुर्ग हो जाएगा, ठीक है। दो दुर्ग ऐसे हैं जो जल दुर्ग के उदाहरण है, पहला हो जाएगा आपका गागरोन, ठीक है। और गागरोन कौन सी नदियों के संगम पर बना हुआ है? काली सिंध और आहू नदियों के संगम पर बना हुआ है, ठीक है। इसके अलावा भैंसोरगढ़ जो है वो भी आपका जलदुर्ग की श्रेणी में आता है। अगला सवाल, लोहागढ़ कहाँ स्थित है? तो दोस्तों लोहागढ़ भरतपुर में स्थित है। So option B is the right answer. अगला सवाल, कैला देवी का प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित है? कैला देवी का प्रसिद्ध मंदिर करौली जिले में स्थित है। So option A is the right answer. अगला सवाल, जैन धर्म से संबंधित निम्न में से कौन सा मंदिर है? तो दोस्तों रणकपुर का जैन मंदिर, option D is the right answer, ठीक है। अगला सवाल, रणकपुर जैन मंदिर पाली में स्थित है, यह आपको ध्यान रखना है, ठीक है। किराड़ू के मंदिर किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों किराड़ू के मंदिर बाड़मेर में स्थित है। So option C is the right answer. अगला सवाल, पिछवई चित्रांकन किस शैली की विशेषता है? तो पिछवई चित्रांकन नाथद्वारा शैली की विशेषता है। So option D is the right answer. Nathdwara का प्राचीन नाम सिहाड़ था, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनी ठणी किस चित्र शैली से संबंधित है? तो दोस्तों बनी ठणी जो है ये किशनगढ़ शैली से संबंधित है। So option A is the right answer. Next है, पटवों की हवेली कहाँ स्थित है? तो दोस्तों पटवों की हवेली जैसलमेर में स्थित है। So option C is the right answer. और इनका निर्माण किसके द्वारा कराया गया है? गुमान चंद के द्वारा करवाया गया है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। यहाँ पर लगभग जो भी क्वेश्चन थे वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। आई होप आपको वीडियो में मजा आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.